और ये सुनिए, इसकी आवाज़ से ही पता चल रहा है कि ये पालक के पत्ते कितने सुपर क्रिस्पी बने होंगे। Hello friends, welcome to my channel food and life with Pooja. आज मैं आपके साथ लेकर आई हूँ palak pattachaat की रेसिपी। इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, इसमें मैंने सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताए हैं जिससे आपकी palakpattachaat हमेशा क्रिस्पी बनेगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे चाट के लिए हरी चटनी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ग्राइंडर जार लिया है, उसमें डाला है एक मुट्ठी धनिया, थोड़े से पुदीना के पत्ते, चार से पाँच हरी मिर्च, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा सेंधा नमक, थोड़ा सा चाट मसाला, भुना हुआ जीरा पाउडर, नींबू का रस, आलू भुजिया नमकीन। इसके जगह आप sev भी ले सकते हैं या फिर भुनी हुई मूंगफली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा पानी और करीब एक बड़ा चम्मच दही। इसके बाद हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। देखिए इस तरीके का टेक्सचर होना चाहिए। तो चलिए अब बना लेते हैं चाट की जान, जो कि है मीठा दही। इसके लिए मैंने एक बोल में दही लिया है, उसमें डाला है पिसी हुई शक्कर और थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से फेंट लेना है। दही जितनी ज़्यादा स्मूथ रहेगी उतनी ही अच्छी लगेगी। तो हमें इसको लम्प फ्री होने तक अच्छे से फेंट लेना है। तो देखिए अब दही एकदम क्रीमी हो चुकी है। तो चलिए बनाते हैं मीठी चटनी। यहाँ मैंने दो चम्मच अमचूर पाउडर लिया है और छः चम्मच चीनी ली है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़ा सा सफ़ेद नमक, गरम मसाला, सौंठ पाउडर और चाट मसाला। भी इन सबको डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। अब हम एक पैन में मिक्सचर डाल के उसमें एक कप पानी डालेंगे और फ्लेम को ऑन कर देंगे। अब हम इसे अच्छे से तीन से चार उबाल आने तक पकाएंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना होता है, सिर्फ तीन से चार उबाल तक ही पकाना है। आप चटनी चाहें तो गुड़ और इमली की भी बना सकते हैं। कई बार घर में गुड़ इमली नहीं होती तो मैंने ये इंस्टेंट चटनी बनाई है। देखिए चटनी का रंग भी चेंज हो गया है, इसमें तीन से चार उबाल भी आ गया है। तो अब यहाँ पर मैं थोड़े से खरबूजे के बीज डालकर चटनी को कटोरी में निकाल लूँगी। तो चटनी बनके भी रेडी है। तो चलिए अब हम चलते हैं पालक के पत्ते की तरफ। यहाँ मैंने आठ से दस पालक के पत्ते धो के रख लिए हैं। तो अब हम बेसन का घोल बना लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ एक बड़े से कटोरे में पाँच बड़े चम्मच बेसन लिया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो बड़े चम्मच चावल का आटा। इससे बहुत ही अच्छा कुरकुरापन आएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी, थोड़ा सा अजवाइन, नमक। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी और इसे अच्छे से फेंट लेंगे।
हमें बैटर बिल्कुल लम्प फ्री बनाना है। अब हम इसमें आधा कप पानी और डाल देंगे। यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है कि जो पालक पत्ते का बैटर बनता है वो पकौड़े के बैटर से बहुत डिफरेंट बनता है। ये थोड़ा सा पतला बनता है, थिक नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर थिक हो गया तो पत्ते क्रिस्पी नहीं बनेंगे। देखिए इस कंसिस्टेंसी का हमें बैटर चाहिए। तो अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे। अब इसमें एक एक करके पालक के पत्ते डालेंगे। एक बार में दो से तीन पत्ते ही डालें। इसके बाद हम इसे पलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। देखिए पत्ते पक गए हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से हम बाकी के पत्ते भी तल लेंगे। और जो ये बूंदी निकल रही है ना, इसे भी हमें चाट में यूज़ करना है। तो चलिए बाकी के पत्तों को भी हम तल लेते हैं। अब यहाँ पर हमारे पालक के पत्ते तल चुके हैं। और ये सुनिए कितनी बढ़िया आवाज़ आ रही है। इसी से पता चल रहा है कि ये पालक के पत्ते कितने कुरकुरे बने हैं। मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये कितनी पतली बेसन की लेयर है, इसी से ये क्रिस्पीनेस आई है। अगर बेसन की लेयर मोटी हो जाएगी तो फिर ये क्रिस्पीनेस नहीं आएगी। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक प्लेट में सारे पालक के पत्तों को इस तरीके से तोड़ लिया है। अब हम इसमें डालेंगे बॉइल्ड आलू, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा पिसा हुआ जीरा पाउडर। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से जो बूंदी निकली थी वो। इसके बाद हम ऐड करेंगे ठंडा एकदम फ्रेश दही, ढेर सारा दही डालेंगे, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे हरी चटनी, लाल चटनी जो हमने अभी बनाई थी वो, और लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे ऊपर से आलू भुजिया या sev, आपके पास जो भी हो आप ऐड कर सकते हो।
तो इसी के साथ हमारी बहुत ही टेस्टी, डिलीशियस, हेल्दी palak patta chaat recipe ready हो गई है। जब घर पर मेहमान आने वाले हों और समझना है क्या बनाएं तो बनाइए झटपट palak पत्ता चाट की रेसिपी, सभी लोग खुश हो जाएंगे। ये देखिए कितने बढ़िया कलर्स और टेक्सचर आए हैं, है ना? तो मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है, मैं चली खाने। आप भी ये रेसिपी बनाइएगा, ट्राई कीजिएगा और अगर ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलना।